Hello everyone, my name is Milind Mishra और आज हम सभी class 10 Math exercise 3.2 का पार्ट 1 वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें हम कुछ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे एकदम अच्छे तरीके से और प्यारे साथ एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट को भी समझते हुए चलेंगे। वीडियो शुरू होने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, लगभग 500 लाइक चाहिए इस वीडियो पर। और नीचे अगर सब्सक्राइब बटन है, आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर रेगुलर वीडियोस पड़ रही हैं और आपका अभी अभी exercise 3.1 हमने कंप्लीट कराया है, उस वीडियो को जाकर देख लीजिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस बेहतरीन सी वीडियो को। प्यारे साथी, प्रश्न संख्या 1 जो कि आपकी प्रश्नावली 3.1 का है, तो वो कह रहा है कि निम्न रैखिक समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। यानी कि जो रैखिक समीकरण युग्म यहाँ पर दिए गए हैं, पहला समीकरण यहाँ पर दिया गया है, उसे हमें प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। ये सॉरी, ये एक ही क्वेश्चन है, तो उसे हमें प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल करना है प्यारे साथी। तो ध्यान से समझिएगा कि किस तरह हम प्रतिस्थापन विधि से प्रश्नों को हल करेंगे। एकदम बेहतरीन तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं कि प्रतिस्थापन विधि से आप प्रश्न को कैसे हल कर सकते हैं। प्यारे साथी, प्रतिस्थापन विधि के बारे में बताया गया है, आपने विलोपन विधि कक्षा 8 या 9 में पढ़ी होगी। और दूसरी तरह जो दूसरी विधि है उसका नाम है प्रतिस्थापन विधि, और इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। प्रतिस्थापन विधि में क्या करना होता है प्यारे साथी, सबसे पहले हम कोई समीकरण ले लेंगे, जैसे कि दो समीकरण यहाँ पर दिए गए हैं, हम कोई या तो पहला समीकरण ले लेंगे या तो दूसरा समीकरण ले लेंगे और उसमें किसी एक का मान ज्ञात कर लेंगे, चाहे x का मान ज्ञात कर लेंगे चाहे y का मान ज्ञात कर लेंगे इसे पक्षांतर करके, और फिर जो मान आएगा उसे हम दूसरे समीकरण में पुट कर देंगे और फिर हम प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। चलिए अब हम समझते हैं कि आखिर क्या है प्रतिस्थापन विधि। हमें इस वीडियो में समझनी है कि आखिर ये क्या है प्रतिस्थापन विधि और कैसे हम इस विधि से समीकरणों को हल कर सकते हैं। प्रतिस्थापन विधि। तो प्यारे साथी, इस तरह के प्रश्नों को हम कैसे हल कर कर सकते हैं प्रतिस्थापन विधि द्वारा, तो अच्छे से समझिएगा। हमें कोई समीकरण ले लेना है, चाहे आप समीकरण 1 ले लीजिए चाहे आप समीकरण 2 ले लीजिए। तो हम पहले लेते हैं प्यारे साथी समीकरण 1 में, तो हम लिखेंगे समीकरण 1 में। अब हम समीकरण 1 लेंगे प्यारे साथी। समीकरण 1 क्या है, x प्लस वाई बराबर 14, ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 है। प्यारे साथी, अब इसमें हम क्या करेंगे कि चाहे x का मान चाहे y का मान हम ट्रांसफ़र करेंगे, यानी कि कहने का मतलब है जैसे कि हम लिखेंगे कि x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, कहने का मतलब है हम चाहे y का मान x के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, तो हम लिखेंगे x का मान, x का मान y के पदों में, y के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, प्रतिस्थापित करने पर। तो प्यारे साथी ऐसे आपको लिख देना है कि x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित करने पर। अब प्यारे साथी क्या होगा कि यहाँ पर x प्लस वाई बराबर फोर्टीन है, यानी कि अगर हम x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित करें तो x बराबर हो जाएगा चौदह माइनस वाई, और ये आपका बन गया है प्यारे साथी समीकरण नंबर तीन। हमने मान लिया है कि ये आपका इक्वेशन नंबर थर्ड है। अब प्यारे साथी हमें x की वैल्यू यहाँ पर पता चल गई है बीजीय रूप में, लेकिन पता चल गई है एक वैल्यू। अब हम क्या करेंगे प्यारे साथी, इसका मान समीकरण दो में रख देंगे। कहने का मतलब है कि जैसे हमने यहाँ पर समीकरण एक लिया है तो जो मान आए उसे हमें समीकरण दो में रखना है, और अगर समीकरण दो हमने लिया होता यहाँ पर तो जो वैल्यू आता यानी कि जो समीकरण नंबर तीन आता उसका मान हम समीकरण नंबर एक में रखते। तो ध्यान से समझिएगा, यही बात का ध्यान रखना है कि जिस समीकरण को लो तो दूसरे समीकरण में उसका मान रखना है। तो प्यारे साथी अब हम लिखेंगे कि x का मान, हम लिखेंगे यहाँ पर x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, रखने पर। X का मान समीकरण दो में रखने पर प्यारे साथी, तो x का मान है फोर्टीन माइनस वाई, तो हम इसे समीकरण दो में रखेंगे, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड में हम इसका मान रखेंगे। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर प्यारे साथी कि यहाँ पर समीकरण दो आपका दिया गया है x minus y equal to four, यही तो दिया गया है। अब हम x की जगह x की वैल्यू रख देंगे। X की वैल्यू क्या है, फोर्टीन माइनस वाई, यानी कि चौदह माइनस वाई है, तो हम ये लिख देंगे, फिर y वैसे ही रहने देंगे, बराबर चार लिख देंगे। अब प्यारे साथी हम इस क्वेश्चन को एकदम अच्छे तरीके से हल करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिएगा ये माइनस का y है, ये माइनस का y है, तो ये माइनस का टू वाई हो जाएगा, यानी कि fourteen minus two y equal to का फोर हो गया प्यारे साथी। अब देखिए इस चौदह को इधर ले जाओगे तो माइनस का चौदह हो जाएगा, यानी कि minus two y equal to हो जाएगा फोर माइनस फोर्टीन, और फिर हम इसे सॉल्व करेंगे तो माइनस टू वाई बराबर हो जाएगा प्लस का चार माइनस का चौदह, ये घट जाएगा, यानी कि यहाँ पर बचेगा माइनस का दस प्यारे साथी। अब हम y की वैल्यू निकालें तो y बराबर हो जाएगा माइनस का दस बटे माइनस का दो, तो दो इक्कनम दो, यहाँ पर क्या होगा दो इक्कनम दो और दो पंचे दस हो जाएगा, और माइनस से माइनस कैंसिल, यानी कि हम कह सकते हैं y बराबर हमारा यहाँ पर पाँच आ गया है प्यारे साथी। Y का मान हमें पाँच प्राप्त हो गया है। इसमें प्रतिस्थापन विधि से समीकरण को हल करके x और y का मान ही हमें ज्ञात करना था, तो अब हमें y का मान पाँच पता चल गया है। अब हमें क्या करना है कि जो हमें y का मान पता चला है यहाँ पर, उसे हम समीकरण तीन में रख देंगे, जिससे हमें x का मान भी पता चल जाएगा। तो हम लिखेंगे प्यारे साथी y का मान, y का मान समीकरण समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, रखने पर। तो हम y का मान अब समीकरण नंबर तीन में रख देंगे। समीकरण तीन हमारा दिया गया है प्यारे साथी x बराबर चौदह माइनस वाई, यही तो दिया गया है। अब हम यहाँ पर इसकी वैल्यू रख देंगे प्यारे साथी, तो हम x ऐसे ही लिखे रहने देंगे और यहाँ पर चौदह था, माइनस वाई की जगह y की वैल्यू पाँच है तो हम पाँच लिख देंगे। चौदह में से पाँच गई तो प्यारे साथी नौ बचेगा, यानी कि x की वैल्यू हमें नौ पता चल गई है। तो प्यारे साथी हमें दोनों वैल्यू पता चल गई है प्रतिस्थापन विधि द्वारा। अब आपको लिख देना है कि x बराबर नाइन तथा y बराबर फाइव, और यही आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा। I hope प्यारे साथियों आप सभी को ये प्रश्न एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा कि किस तरह हम प्रतिस्थापन विधि से प्रश्नों को हल करते हैं। अभी लगभग पाँच प्रश्न और हैं इस क्वेश्चन नंबर वन में, उसे जब हम सॉल्व करेंगे, अगर आपका अभी भी डाउट है तो आगे के प्रश्नों में वो सारे डाउट खत्म होने वाले हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। प्यारे साथी अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है। प्रश्न दिया गया है कि s minus t equal to three, ये आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, और s upon three plus t by two equal to six, ये आपका दूसरा समीकरण है। अब प्यारे साथी उसी तरह हम कोई समीकरण ले लेंगे तो हम लिखेंगे प्यारे साथी समीकरण एक में, समीकरण एक में आप हल लिख सकते हैं। यहाँ पर समीकरण एक में आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि s का मान t के पदों में, s का मान t के पदों में, t के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, प्रतिस्थापित करने पर, करने पर आप चाहे लिखें प्रतिस्थापित करने पर या ना लिखें, लेकिन लिख देते हैं तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप लिखेंगे कि समीकरण एक में s का मान t के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, कोई ज़रूरी नहीं है आप s, आप t का मान s के पदों में भी प्रतिस्थापित कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। मैंने s का मान t के पदों में प्रतिस्थापित किया है। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर इक्वेशन नंबर सेकंड आपका दिया, सॉरी इक्वेशन नंबर फर्स्ट आपका दिया गया है s minus t equal to three, यही तो दिया गया है। अब हम यहाँ पर s का मान t के पदों में प्रतिस्थापित कर रहे हैं, यानी कि s की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर ये माइनस का t था, इधर आया तो प्लस का t होगा, यानी s equal to हो जाएगा थ्री प्लस टी। और ये आपका प्यारे साथी हम मान लेंगे कि ये आपका तीसरा इक्वेशन है कि s equal to है थ्री प्लस टी के बराबर, और ये हमें तीसरा इक्वेशन पता चल गया है प्यारे साथी। अब आपको क्या करना है कि जैसे हमने यहाँ पर समीकरण एक लिया था, तो अब समीकरण एक लिया था तो s का मान समीकरण दो में हमें रखना होगा। तो हम लिखेंगे प्यारे साथी s का मान या s का वैल्यू, s का वैल्यू समीकरण समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, प्यारे साथी ध्यान से समझते चलिए, आपको सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आने वाली हैं। तो s का मान अब हम समीकरण दो में रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए समीकरण दो क्या दिया गया है, s बटे तीन प्लस टी बटे दो बराबर छः। अब यहाँ पर s की जगह हम s की वैल्यू रख देंगे, तो s की जगह हम डायरेक्ट लिख देंगे three plus t by three यानी बटे में तीन प्लस टी बटे टू बराबर सिक्स। प्यारे साथी अब हम इसे अच्छे तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए अब हम इसे सॉल्व करते हैं कि ये कैसे लगेगा एकदम बेहतरीन तरीके से। मैं आपको इसे बताने वाला हूँ, थोड़ा ब्राइटनेस एडजस्ट कर दूँ। अब चलिए अब हम इसे सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए अब हम तीन और दो का एलसीएम निकाल लेंगे। आप सभी को पता होगा तीन दो का एलसीएम छः होता है, तीन दुनाई छः यानी कि दो का तीन प्लस टी में गुणा हो जाएगा और प्लस का दो तिहाई छः ये थ्री टी हो जाएगा इक्वल टू सिक्स। प्यारे साथ इसे हम सॉल्व करेंगे, दो का अंदर गुणा हुआ तीन में तो छः हो गया, प्लस दो का टी में हुआ तो टू टी हो गया, plus three t equal to six और ये भी बटे में सिक्स था। प्यारे साथी अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा कि छः प्लस तीन दो पाँच, पाँच टी इक्वल टू हो जाएगा, ये छः यहाँ भाग में था उधर जाएगा गुणे में हो जाएगा प्यारे साथी, यानी कि छः का छः में गुणा होगा तो छत्तीस हो जाएगा, छः छत्तीस। अब हम सॉल्व करेंगे तो फाइव टी इक्वल टू हो जाएगा, ये सिक्स यहाँ पर प्लस में है उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा, यानी कि छत्तीस माइनस छः यानी कि पाँच टी बराबर हो जाएगा तीस के, यानी टी की वैल्यू निकालें तो तीस बटे पाँच आ जाएगा प्यारे साथी। अब हम इसे सॉल्व करेंगे यानी कि पाँच का नम पाँच और पाँच छक तीस यानी छः आ गया है। कहने का मतलब है कि हमें टी के वैल्यू छः पता चल गई है, हमें पता चल गया है कि टी बराबर छः है। अब प्यारे साथी हमें टी का मान यहाँ पर पता चल गया है, तो अब हम क्या करेंगे, एस का मान भी ज्ञात करेंगे क्योंकि दोनों का मान हमें ज्ञात करना है। तो अब हम लिखेंगे प्यारे साथी एक साइड में एक लाइन खींच लेते हैं अच्छी सी और उधर सॉल्व करते हैं। अब प्यारे साथी हम इधर लिखेंगे कि टी का मान, टी का मान, अब हम क्या करेंगे प्यारे साथी, टी का मान समीकरण तीन में रख देंगे। तो टी का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर जब हम t का मान समीकरण तीन में रख देंगे तो हमें s का मान पता चल जाएगा। तो हमने लिखा कि t का मान समीकरण एक में रखने पर, एकदम ध्यान से समझते चलिए, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो s इक्वल टू यहाँ पर था थ्री प्लस टी प्यारे साथी, अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो s बराबर हो जाएगा थ्री और t की जगह t की वैल्यू सिक्स है तो सिक्स रख देंगे, यानी s बराबर छः तीन नौ होता है आया है प्यारे साथी। यानी हमें s की वैल्यू भी पता चल गई है और t की वैल्यू भी पता चल गई है। तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं कि s equal to nine and t equal to six.
और यही हमारा प्यारा सा आंसर हो गया प्यारे साथी। I hope आप ये भी प्रश्न बेहतरीन तरीके से समझ गए होंगे। अगर ये प्रश्न आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इन सबके नोट्स आपको प्रोवाइड करे जाएंगे। जल्द ही अनाउंसमेंट होने वाली है कि आपको ये नोट्स कहाँ मिलेंगे। आप क्लास लेते रहिए और नोट्स साथ में बनाते चलिए अपना खुद भी, और आपको मैं नोट्स अपनी हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड कराऊंगा। अब देखिए, अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री में आएंगे प्यारे साथी। क्वेश्चन नंबर थ्री कुछ ऐसा दिया गया है कि three x minus y equal to three और दूसरा दिया गया है question nine x minus three y equal to nine. अब इससे भी हमें प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना है प्यारे साथी। तो हम लिखेंगे हल, यानी कि या सोल्यूशन, आप कुछ भी लिख सकते हैं। और अब हम लिखेंगे कि समीकरण एक में या समीकरण दो, चाहे जो ले सकते हैं। तो इस बार अब हम लेते हैं समीकरण दो। तो हम लिखेंगे समीकरण दो में, समीकरण दो में। अब समीकरण दो में x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित करने पर, चाहे आप जो कीजिए, चाहे x का मान y के पदों में कीजिए, चाहे y का मान x के पदों में कीजिए। तो हम इतना ही लिख लेते हैं समीकरण दो में। अब हम क्या करेंगे, x का मान, x का मान y के पदों में, पदों में इतना ही लिख दीजिए, काफ़ी है। x का मान y के पदों में अब हम ज्ञात करेंगे तो हमारा समीकरण दो था nine x minus three y equal to nine, यही तो है प्यारे साथी। अब हम इसमें क्या करने वाले हैं कि x का मान y के पदों में करने वाले हैं, यानी कि नाइन एक्स यहाँ पर हो जाएगा, ये माइनस थ्री वाई था, जब इधर गया तो प्लस का हो गया, यानी कि नाइन प्लस थ्री वाई, और x इक्वल टू हो जाएगा नाइन प्लस थ्री वाई बटे में हो जाएगा प्यारे साथी यहाँ पर नाइन, और ये आपका समीकरण तीन बन गया है, यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री आपका बन गया है। अब प्यारे साथी हम इसे सॉल्व करेंगे तो इस x का मान अब हम समीकरण नंबर एक में रखेंगे। प्यारे साथी अभी तक हम क्वेश्चन नंबर वन ले रहे थे तो मान समीकरण दो में रख रहे थे, लेकिन अब की बार हमने समीकरण दो लिया है तो मान हम समीकरण एक में रखेंगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जो समीकरण लेंगे उसका मान उसमें नहीं रखना है, उसके दूसरे समीकरण में रखना है। जैसे समीकरण दो लिया तो मान समीकरण एक में रखना है, समीकरण एक लेंगे तो मान समीकरण दो में रखेंगे। अब चलिए I hope आप समझ गए होंगे। तो अब हम लिखेंगे कि x का मान, x का मान समीकरण, x का मान समीकरण एक में, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो अब हम x का मान समीकरण एक में रख देंगे प्यारे साथी। तो यहाँ पर देखिए समीकरण वन दिया गया है three x minus y equal to three, यानी कि थ्री और x की जगह हम x की वैल्यू रख देंगे जो यहाँ पर पूरी दी गई है। तो x की जगह हम क्या कर देंगे, नाइन प्लस थ्री वाई बटे में नाइन, ये ब्रैकेट अब बंद कर देंगे और minus y equal to three जो समीकरण था वैसे रख दिया हमने, x की जगह x की वैल्यू रख दी है। अब हम इसे सॉल्व करेंगे प्यारे साथी, तीन का अंदर गुणा हुआ तो नौ त्रिक सत्ताईस होता है प्यारे साथी, प्लस तीन त्रिक का नौ होता है या नाइन वाई हो गया और बटे में नाइन हो गया, माइनस का y equal to three, equal to three प्यारे साथी। यहाँ पर हमने जहाँ कुछ नहीं होता एक मान लिया है, नौ एक का एलसीएम आपका नौ ही होता है। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो नौ एक नम नौ, यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं होने वाला, माइनस वन नाइन जा नाइन होता है तो नाइन माइनस का वन नाइन हो जाएगा प्यारे साथी। अब यहाँ पर आप समझते चलिए किस तरह हम इन प्रश्नों को सॉल्व करेंगे एकदम बेहतरीन तरीके से। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए प्यारे साथी क्या हो रहा है कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर इक्वल टू थ्री हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस का नाइन वाई है, माइनस का नाइन वाई है और ये आपस में क्या होंगे, कट हो जाएंगे, यानी कि नाइन वाई से नाइन वाई घट जाएगा, यानी कि नौ में से नौ जाएंगी तो जीरो ही तो बचेंगी। तो हम लिखेंगे सत्ताईस प्लस जीरो बटे नौ बराबर तीन, यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर क्या आ गया है, यहाँ पर आप आगे देखेंगे तो इसका कोई हल ही नहीं होगा। यहाँ पर सत्ताईस बटे नौ बराबर आ गया है तीन। अब हम समीकरण में क्या करें, क्योंकि हमारे बीजीय अंक ही खत्म हो गए तो हम मान कैसे ज्ञात करेंगे। तो प्यारे साथी क्या है इसमें, क्योंकि यहाँ पर दोनों जीरो आ गए हैं, यानी कि इस सम, ये समीकरण के अपरिमित हल होंगे, इसका कोई नियत नहीं है हल। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो यानी साथी क्या हुआ कि यहाँ पर nine y minus nine y आपस में कट गए हैं, इसलिए हमें किसी का मान पता नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि इस युग्म के, इस युग्म के अपरिमित रूप से, इस युग्म के अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, अनेक हल होंगे, यानी कि इसका कोई नियत हल नहीं पता है। तो हमने ये लिख दिया इसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, यानी कि इसमें x तथा y का कोई भी मान नहीं आने वाला है। इसके अनेक हल हो सकते हैं, जो मान आप रख देंगे वही हो सकता है। तो इसे हम और सॉल्व नहीं करेंगे, यहीं पर छोड़ देंगे क्योंकि इसका वैल्यू नहीं निकल सकता। क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपस में सारी चीज़ें कट ही जा रही हैं, ये प्लस का नाइन वाई था, ये माइनस का नाइन वाई था, दोनों आपस में कट गए। तो अब हमें x और y की वैल्यू पता ही नहीं चलेगी, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, इसलिए इसमें x और y का मान नियत नहीं है कि एकदम सटीक वही होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये नियत नहीं है, आप अपनी आंसर शीट में देखेंगे एनसीईआरटी की तो वहाँ पर भी आपको यही मिलेगा, आप सोल्यूशन भी देखेंगे कहीं पर तो वहाँ पर यही मिलेगा कि इसके अपरिमित रूप से अनेक हल हो सकते हैं, कोई नियत हल नहीं है, इसलिए इसका कोई एग्जैक्ट एक्स और वाई का मान नहीं निकाला जा सकता। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं प्रिय साथी। प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न जो कि इस प्रश्नावली का पहले प्रश्न का चौथा प्रश्न है और इसे हम बेहतरीन तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर डेसिमल में आपको दिया गया है इक्वेशन, यानी कि दिया गया है जीरो दशमलव दो एक्स, यानी कि कहें zero point two x plus zero point three y equal to one point three, और फिर दिया गया है zero point four x plus zero point five y equal to two point three. ये दो इक्वेशन आपको दिए गए हैं प्यारे साथी, और हमें x और y का मान ज्ञात करना है किस विधि से, प्रतिस्थापन विधि से, जिस विधि से हम सॉल्व करते आ रहे थे। प्यारे साथी ध्यान से समझिएगा, आपको समझने वाली बात क्या है कि जब दोनों में दशमलव दिया गया है तो हम क्या करेंगे, दशमलव को हटाने के लिए दोनों समीकरणों में 10 से गुणा कर देंगे। दोनों समीकरणों में 10 से गुणा कर देंगे, क्योंकि आप देखेंगे प्यारे साथी कि दशमलव सिर्फ एक स्थान तक है, तो जब हम 0.2 में 10 से गुणा करेंगे तो ये 2 बन जाएगा, यानी कि एक पूर्ण संख्या बन जाएगी। तो हम इसमें क्या करेंगे, 10 से गुणा कर देंगे, यानी कि हम लिख सकते हैं कि दोनों समीकरणों में, दोनों समीकरणों में, समीकरणों में 10 से गुणा करने पर, 10 से गुणा करने पर। अब प्यारे साथी क्या है कि जब हम दोनों समीकरणों में 10 से गुणा कर रहे हैं तो उससे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। जब कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, यानी कि दोनों में समान रूप से 10 से गुणा कर रहे हैं तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब हम इसमें 10 से गुणा कर देंगे प्यारे साथी, तो हमारा इक्वेशन क्या बनेगा, जब 0.2 में 10 से गुणा होगा तो ये हो जाएगा two x plus zero point three हो जाएगा थ्री वाई, क्योंकि एक स्थान पर दशमलव है, आपको पता होगा, मैं आपको एक पेज में बता देता हूँ कि देखिए अगर हम क्या करेंगे कि मान लीजिए 10 से 0.3 को गुणा कर रहे हैं तो तीन जीरो जीरो हो जाता है, तीन एक नम तीन। यहाँ पर देखिए कितने स्थान बाद दशमलव है, एक स्थान बाद, यानी कि 3.0 आया, यानी कि जिसे हम 3 कह सकते हैं प्यारे साथी। उसी तरह यहाँ पर भी मैंने किया है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है कि बहुत ही बड़ी विधि लग गई है, आपको पता होगा, इतना आपको आना चाहिए। फिर हम 1.3 में 10 से गुणा करेंगे तो ये 13 हो जाएगा और ये आपका क्वेश्चन नंबर 1 हो गया। और फिर इसमें हम 10 से गुणा करेंगे तो ये फोर एक्स हो गया, ये फाइव वाई हो गया और ये 23 हो गया, ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड हो गया। प्यारे साथी दोनों समीकरण अब हमने पूर्ण रूप से मतलब लिख लिए हैं 10 से गुणा करके। अब हम कोई एक समीकरण ले लेंगे तो हम लिखेंगे प्यारे साथी समीकरण एक में, समीकरण एक में। तो हमने समीकरण एक ले लिया है। अब यहाँ पर आप समीकरण एक देखेंगे तो क्या है, two x plus three y equal to thirteen, यही तो दिया गया है। अब हम क्या करेंगे कि x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित कर देंगे या y का मान x के पदों में प्रतिस्थापित कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स बराबर ये थ्री वाई था प्लस का उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, यानी कि तेरह माइनस थ्री वाई हो जाएगा। और फिर हम सॉल्व करेंगे तो x बराबर हो जाएगा तेरह माइनस तीन वाई बटे में हो जाएगा दो। प्यारे साथी, ये हमें समीकरण नंबर तीन पता चल गया है और x की वैल्यू भी हमें पता चल गई है बेहतरीन तरीके से। अब हमने समीकरण एक यहाँ पर लिया था तो मैंने आपको बताया था जो जो समीकरण लेंगे उसके दूसरे समीकरण में हम इसका मान रखेंगे, यानी कि अब हम समीकरण दो में x का मान रख देंगे। तो हम लिखेंगे प्यारे साथी कि x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, रखने पर x का मान हम समीकरण दो में रख देंगे प्रिय साथी। अब यहाँ पर देखिए x का मान समीकरण दो में जब रखेंगे तो यहाँ पर देखिए समीकरण दो था four x plus five y equal to twenty three, यानी कि फोर एक्स की जगह फोर तो लिखेंगे लेकिन x की जगह x की वैल्यू रख देंगे जो कि है तेरह माइनस तीन वाई बटे में हो जाएगा दो, और प्लस का फाइव वाई वैसे ही रहने देना है इक्वल टू ट्वेंटी थ्री हो गया। अब प्यारे साथी हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा क्या आएगा, तो चार से तेरह में गुणा कीजिएगा फिर चार से बारह में गुणा कीजिएगा। तो चलिए अब गुणा करते हैं, तेरह चौके बावन होता है प्यारे साथी, और माइनस चार तीन बारह वाई हो जाएगा और बटे में दो और प्लस का पाँच वाई इक्वल टू हो जाएगा तेईस। अब हम इसे सॉल्व करने वाले हैं प्यारे साथी, यहाँ पर कुछ नहीं था तो हमने एक मान लिया, दो एक का एलसीएम दो ही होता है और यहाँ पर कोई परिवर्तन नहीं होगा, दो एक नम दो और एक से इसमें गुणा हुआ कोई परिवर्तन नहीं, और प्लस लगाएंगे फिर एक दूनी दो, यहाँ पर हो जाएगा दस वाई इक्वल टू तेईस। अब प्यारे साथी हम इसे सॉल्व करेंगे, चलिए एक सीधी लाइन खींच लेते हैं और अगली तरफ इसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि थोड़ा स्पेस कम है तो इधर हम सॉल्व करने वाले हैं इस क्वेश्चन को। तो चलिए अब हम इसे इधर सॉल्व करते हैं, जो हमें पता चला है जो इक्वेशन यहाँ पर लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, आप समझ लीजिए कि यहाँ पर देखिए माइनस का बारह वाई है, ये प्लस का दस वाई है, तो यहाँ पर बचेगा माइनस का टू वाई, और हम कह सकते हैं यहाँ पर कि बावन माइनस टू वाई यानी कि दो वाई बटे में दो बराबर हो जाएगा तेईस के। प्यारे साथी अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये दो यहाँ पर भाग में था, उधर गया गुणा में हो गया, यानी कि हम कह सकते हैं कि बावन माइनस दो वाई बराबर तेईस दुन्ना छियालीस हो जाएगा। अब यहाँ पर और सॉल्व करिएगा तो माइनस का दो वाई बराबर हो जाएगा, ये प्लस में था बावन उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा, यानी कि छियालीस माइनस बावन हो जाएगा। अब देखिए ये हो जाएगा माइनस का टू वाई बराबर छियालीस में से बावन आप घटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का बावन है तो यहाँ पर बावन में से छियालीस जाएगा छः। अब क्योंकि यहाँ पर माइनस बावन था तो यहाँ पर माइनस सिक्स हो जाएगा और माइनस से माइनस कैंसिल, वाई की वैल्यू निकालोगे तो छः बटे दो आएगी, यानी कि दो एक नम दो, दो तीन छः, यानी हम कह सकते हैं वाई बराबर हमारा तीन आया है प्यारे साथी। I hope आप अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। अब हमें y का मान तो पता चल गया है, अब हम क्या करेंगे, x का मान पता चलें करेंगे। तो x का मान ज्ञात करने के लिए हम x की वैल्यू समीकरण तीन में रखेंगे। सॉरी, x का मान पता करने के लिए हम x, x वाले समीकरण में y की वैल्यू रखेंगे। तो हम लिखेंगे y का मान, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, रखने पर प्यारे साथी यहाँ पर हमने लिखा कि y का मान समीकरण तीन में रखने पर। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर क्या था समीकरण तीन, x बराबर तेरह माइनस तीन वाई, तो y की जगह हम y का मान तीन रख देंगे और बटे में हम लगा देंगे दो प्यारे साथी। इसे सॉल्व करिएगा तो x बराबर आ जाएगा तेरह माइनस तीन त्रिक का नौ होता है और बटे में दो। आप और सॉल्व करेंगे तो तेरह में से नौ जाएंगे तो चार बचेगा, बटे में दो, दो एक नम दो, दो दुनाई चार, यानी कि हमें x के वैल्यू दो पता चल गई है। तो हम लिखेंगे x बराबर दो और y बराबर हमें तीन पता चल गया है प्यारे साथी, और यही आपका प्यारा सा आंसर है। I hope आप बेहतरीन तरीके से समझ गए होंगे कि इस तरह के प्रश्नों को हम कैसे सॉल्व करते हैं, प्रतिस्थापन विधि से प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। एकदम बेहतरीन तरीके से मैंने आपको सारी चीज़ें बताई हैं। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। थोड़ा ये प्रश्न देखकर आप घबरा सकते हैं, लेकिन कोई कठिनाई नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से आप सॉल्व करेंगे ये वाला प्रश्न। चलिए इसे भी सॉल्व करते हैं। तो प्यारे साथी यहाँ पर क्या दिया गया है, under root two x plus under root three y equal to zero, ये पहला इक्वेशन आपका दिया गया है। एंड सेकंड इक्वेशन दिया गया है under root three x minus under root eight y equal to zero, ये सेकंड इक्वेशन है। तो प्यारे साथी उसी तरह जिस तरह हम प्रश्नों को सॉल्व करते आए हैं वैसे ही सॉल्व करेंगे। हम लिखेंगे प्यारे साथी समीकरण एक में, तो हम पहले क्वेश्चन नंबर एक लेंगे समीकरण एक में, आप चाहे जो इक्वेशन ले लीजिए, मैं एक ले रहा हूँ। तो समीकरण एक में अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मानों को प्रतिस्थापित कर देंगे। सॉरी ये फैन चल रहा है। अब चलिए, हाँ, तो मानों को हम प्रतिस्थापित कर देंगे प्यारे साथी। यहाँ पर देखिएगा तो समीकरण एक हमें दिया गया है under root two x plus under root three y equal to zero, यही तो दिया गया है। अब हम मान को प्रतिस्थापित करेंगे प्यारे साथी। तो अब हम इस बार हम क्या करते हैं कि y का मान x के पदों में प्रतिस्थापित कर रहे हैं। तो हम लिखेंगे अंडर रूट थ्री वाई बराबर, इस x को उधर ले जाओगे अंडर रूट टू एक्स को, तो माइनस का अंडर रूट टू एक्स हो जाएगा प्यारे साथी। अब y बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर अंडर रूट तीन गुणे में था, उधर जाएगा भाग में हो जाएगा, यानी कि माइनस अंडर रूट टू बटे में थ्री X, under root three x. ये अंडर रूट यहाँ पर गुणे में था, इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा। और प्यारे साथी ये हमें क्या पता चल गया है, ये हमें समीकरण नंबर तीन पता चल गया है। अब हम क्या करेंगे, इसका मान यानी कि y का मान समीकरण दो में रख देंगे। तो हम लिखने वाले हैं आगे, देखिए अच्छे से समझते चलिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो हम लिखेंगे प्यारे साथी कि y का मान, y का मान समीकरण, y का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, y का मान समीकरण दो में रखने पर प्यारे साथी, अब हम y का मान समीकरण दो में रखेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर हो जाएगा under root three x minus eight y था अंडर रूट एट इंटू, अब यहाँ पर y की जगह y का वैल्यू हम रख देंगे, क्या है minus under root two x और बटे में हो जाएगा अंडर रूट थ्री। ये मैंने क्या किया कि y की जगह हमने y का मान रख दिया है और बराबर जीरो लगा दिया है प्यारे साथी। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, इस इक्वेशन को आप सॉल्व कीजिए बहुत ही अच्छे तरीके से। तो देखिए थोड़ा समझ के सॉल्व करना है। यहाँ पर अंडर रूट थ्री एक्स हो जाएगा और माइनस, यहाँ पर देखिए माइनस अंडर रूट एट है और यहाँ पर minus under root two x है, इनका आपस में गुणा होगा प्यारे साथी। तो आठ दुनाई सोलह हो जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि जो माइनस का चिन्ह था ये प्लस बन गया और ये हो जाएगा अंडर रूट सोलह एक्स और बटे में हो जाएगा अंडर रूट तीन बराबर जीरो। प्यारे साथी और ही अच्छे तरीके से समझें तो यहाँ पर ये जो अंडर रूट थ्री एक्स है उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, यानी कि कहने का मतलब है कि अंडर, और ये जो अंडर रूट सोलह है तो आप जानते होंगे जब हम सोलह का वर्गमूल निकालते हैं, यानी कि अंडर रूट सोलह का मतलब होता है कि सोलह का वर्गमूल, और सोलह का वर्गमूल क्या होता है, चार गुणे चार जोड़ा बना, यानी कि इसका वर्गमूल चार होता है। आप जानते होंगे अंडर रूट लगा हो यानी कि उसका वर्गमूल निकालना है और सोलह का वर्गमूल चार होता है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे डायरेक्ट चार रख देंगे, यानी कि हम कह सकते हैं ये अंडर रूट थ्री एक्स इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पर ये इधर जाकर माइनस का हो गया है minus under root three x, और यहाँ पर सोलह की जगह सोलह का वर्गमूल चार होता है तो हमने चार एक्स डायरेक्ट लिख दिया और बटे में अंडर रूट थ्री। अब प्यारे साथी अब हम इसे सॉल्व करेंगे, तो चलिए थोड़ा नीचे ही सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा फोर एक्स बराबर हो जाएगा, ये भाग में था उधर जाएगा गुणा में हो जाएगा, उधर माइनस है इधर प्लस है, यानी कि आपस में गुणा होगा, तो ये हो जाएगा minus under root nine x, यानी कि फोर एक्स इक्वल टू आया है minus under root nine x. अब प्यारे साथी इसे सॉल्व करते हैं, चलिए बगल में चलिए प्यारे साथी, हमने इतना सॉल्व कर लिया है। यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि एक स्टेप यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर पहले हमें पक्षांतर नहीं करना था, पहले हमें बटे एक मानकर इसका एलसीएम निकालना होगा। तो हम इसे थोड़ा कट करते हैं, एक स्टेप हमारा थोड़ा रॉन्ग हो गया है। चलिए अब हम इसे सॉल्व करते हैं। तो देखिएगा प्यारे साथी, ये आपका स्टेप कट है, आपको डायरेक्ट ट्रांसफ़र नहीं करना है, थोड़ा ध्यान से उतर गया। अब यहाँ पर देखिए ये क्या है, वन और अंडर रूट थ्री का एलसीएम अंडर रूट थ्री ही आएगा। तो हम पहले इसका एलसीएम ज्ञात करेंगे। तो प्यारे साथी इनका एलसीएम क्या आएगा, अंडर रूट थ्री ही आएगा। आप वन और अंडर रूट थ्री का एलसीएम निकालेंगे क्योंकि वन का कोई एलसीएम वन ही होता है, अंडर रूट थ्री का अंडर रूट थ्री ही होगा और अंडर रूट थ्री आ जाएगा आपका एलसीएम। अब प्यारे साथी आप समझिएगा, जब एक का भाग हम अंडर रूट थ्री को देंगे तो अंडर रूट थ्री ही आएगा। अब क्या होगा, अंडर रूट थ्री का गुणा इसमें हो जाएगा, यानी कि under root three into under root three x, और प्लस का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि ये अंडर रूट थ्री है, इसका भाग इसमें लगाएंगे एक ही आएगा, एक का सोलह में एक्स में गुणा होगा तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो हम इसे अंडर रूट सोलह एक्स लिख देंगे और बराबर जीरो लगा देंगे प्यारे साथी। अब अच्छे तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। वो एक स्टेप आपका थोड़ा रॉन्ग था कि हमें डायरेक्ट पक्षांतर नहीं करना था, पहले एलसीएम निकालना था क्योंकि एलसीएम से बराबर हो जाता है तो हमें पहले इसका एलसीएम यानी कि भिन्न को सॉल्व करना था। प्यारे साथी तीन त्रिक का नौ एक्स हो जाएगा, यानी कि under root nine x plus, और ये हो जाएगा फोर एक्स। अभी आपको बताया है कि सोलह का वर्गमूल क्या होता है, चार होता है, और बराबर का जीरो हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा प्यारे साथी, ये हो जाएगा नौ का वर्गमूल तीन होता है तो three x plus four x बराबर हो जाएगा जीरो, यानी कि सेवन एक्स चार तीन सात होता है, सेवन एक्स बराबर जीरो, यानी एक्स की वैल्यू हमारी जीरो ही आई, ये सात जीरो में भाग हो जाएगा और जीरो ही आएगा। यानी कि हमें एक्स की वैल्यू क्या पता चल गई है प्यारे साथी, जीरो पता चल गई है। अब जब हमें x की वैल्यू जीरो पता चल गई है तो हम x की वैल्यू समीकरण तीन में रख देंगे और y की वैल्यू भी पता कर लेंगे। तो हम लिखेंगे x का मान, x का मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, रखने पर x का मान समीकरण तीन में रखने पर प्यारे साथी, तो अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू समीकरण तीन में रख देंगे तो y बराबर हो जाएगा minus under root two into x की जगह हम जीरो लगा देंगे और बटे में तीन। अब प्यारे साथी यहाँ पर जीरो में गुणा होगा जीरो ही आएगा, फिर चाहे जिस संख्या से जीरो में भाग दोगे तब भी जीरो आएगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि y बराबर भी जीरो हमारा आ गया है। तो हमारा फाइनल आंसर क्या होगा प्यारे साथी कि x बराबर जीरो एंड वाई बराबर जीरो, एंड वाई बराबर जीरो, और यही आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा। I hope आप बेहतरीन तरीके से समझ गए होंगे कि किस तरह हम इन प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं एकदम अच्छे तरीके से। थोड़ा सॉलिड प्रश्न जिसे कह सकते हैं, यही था अंडर रूट वाला, थोड़ा आपको समझना होगा, कैलकुलेशन थोड़ा अच्छे से समझनी होगी। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, चलिए उसे भी सॉल्व करते हैं। प्यारे साथी लास्ट प्रश्न है इस क्वेश्चन नंबर वन का, जो कि आपकी exercise 3.2 का पहला प्रश्न था, इसे हम सॉल्व करने वाले हैं। लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का। चलिए एकदम अच्छे तरीके से समझ लेते हैं लास्ट वाला प्रश्न कि किस तरह हम इसे सॉल्व करेंगे। प्यारे साथी उसी तरह हम क्या करेंगे, समीकरण एक लेंगे या समीकरण दो, कुछ भी आप ले सकते हैं। तो हम लिखेंगे समीकरण एक में, समीकरण एक में x का मान y के पदों में, x का मान y के पदों में, y के पदों में हमने लिख दिया प्यारे साथी। अब ध्यान से समझिएगा कैसे सॉल्व करना है। हम उसी तरह करेंगे। हमें पहला समीकरण दिया गया है three x by two minus five y बटे में तीन बराबर माइनस का टू। हमें x का मान y के पदों में प्रतिस्थापित करना है, यानी x को इधर ही रखना है और सबको उधर पक्षांतर कर देना है। यहाँ पर देखिएगा तीन दो का एलसीएम छः होता है, कभी भी ऐसा दिया जाए पहले एलसीएम निकाल लेना है। तो तीन दो का एलसीएम छः होता है, दो तीन छः, तीन त्रिक का नौ एक्स हो जाएगा और माइनस तीन दुनाई छः, पाँच दुनाई दस वाई हो जाएगा इक्वल टू माइनस का दो। प्यारे साथी ये छः का उसमें गुणा होगा माइनस का बारह हो जाएगा, यानी कि नाइन एक्स माइनस का दस वाई बराबर हो जाएगा छः दुनाई बारह माइनस का बारह। प्यारे साथी और इसे सॉल्व करोगे आप तो क्या आएगा, x बराबर हो जाएगा माइनस का बारह वाई, सॉरी माइनस का बारह, और ये प्लस का दस उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा प्लस का दस वाई और बटे में आ जाएगा ये नौ यहाँ पर गुणे में था इधर आया भाग में हो गया, और ये आपका इक्वेशन नंबर थर्ड रेडी हो गया। प्यारे साथी तीसरा इक्वेशन हमने पता कर लिया है। अब यहाँ पर x का मान हम समीकरण दो में रख देंगे, जो हमारा समीकरण दो था, आपका ये समीकरण एक है, ये आपका समीकरण दो है। अब हम x का मान समीकरण दो में रख देंगे प्यारे साथी, तो हम लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, x का मान समीकरण दो में रखने पर प्यारे साथी हमने ऐसा लिख लिया कि x का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो हमें दिया गया था x बटे तीन प्लस वाई बटे दो बराबर तेरह बटे छः। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, x की जगह x का मान रख देंगे। x का मान हमारा आया है माइनस का बारह, माइनस का बारह प्लस का दस वाई और बटे में हो जाएगा नौ और बटे में ये तीन हो जाएगा प्यारे साथी, प्लस का y बटे दो हो जाएगा और इक्वल टू हो जाएगा तेरह बटे छः। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो प्यारे साथी कभी भी ऐसा दिया जाए तो इस तीन का इसी में नौ, नौ में गुणा हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस का बारह प्लस का दस और बटे में हो जाएगा प्लस का दस वाई, सॉरी प्लस का दस वाई हो जाएगा और बटे में हो जाएगा नौ त्रिक सत्ताईस प्लस वाई बटे दो बराबर तेरह बटे छः। प्यारे साथी मैंने अभी बताया है, कभी भी ऐसा दिया जाए तो पहले हमें एलसीएम ज्ञात करना है। सत्ताईस दो का एलसीएम चौवन ही होगा, सत्ताईस दूना चौवन होता है, सत्ताईस दूना चौवन यानी कि दो का गुणा इनमें हो जाएगा माइनस बारह प्लस दस वाई में दो का गुणा हो जाएगा और प्लस दो सत्ताईस बार चौवन होता है यानी कि सत्ताईस वाई यहाँ पर आएगा और तेरह बटे छः हो जाएगा। प्यारे साथी ध्यान से समझते चलिए, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करते हुए चलता हूँ। फिर यहाँ पर देखिए अच्छे तरीके से समझिएगा कि दो का अंदर गुणा हुआ तो बारह दूना चौबीस होता है, माइनस का चिन्ह था तो माइनस का चौबीस प्लस दो दहम्मा दस होता है, सॉरी दो दहम्मा बीस होता है तो यहाँ पर बीस वाई हो जाएगा और प्लस का सत्ताईस वाई और बटे में आपका ये हो जाएगा चौवन बराबर तेरह बटे छः। प्यारे साथी आप और समझेंगे तो यहाँ पर देखिएगा क्या होगा, थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर माइनस का चौबीस और प्लस का बीस और सत्ताईस आपस में जोड़ोगे तो आएगा प्यारे साथी सैंतालीस वाई और ये चौवन इधर भाग में है उधर जाएगा गुणे में हो जाएगा यानी कि तेरह बटे छः इंटू चौवन हो जाएगा। I hope आप पक्षांतर करना जानते होंगे, कक्षा नौ आठ में आपने पढ़ा होगा। फिर हम इसे काटेंगे, छः का नम छः, छः नवाई चौवन होता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या आएगा प्यारे साथी, ये माइनस का चौबीस था इधर जाएगा प्लस का हो जाएगा यानी कि सैंतालीस वाई बराबर हो जाएगा तेरह नवैया एक सौ सत्रह होता है। आप देख लीजिए नौ त्रिक सत्ताईस के साथ दो हासिल पर आई और नौ एक नौ नौ दो ग्यारह, एक सौ सत्रह और ये माइनस का चौबीस इधर जाएगा तो प्लस का चौबीस हो जाएगा। और अब देखिए प्यारे साथी तो y बराबर क्या होगा, एक सौ सत्रह में चौबीस जोड़ोगे तो सात चार ग्यारह के एक हासिल एक आई एक सौ इकतालीस आएगा प्यारे साथी। यहाँ पर सात चार ग्यारह के एक हासिल एक आई और दो एक तीन एक चार और एक, और बटे में y बराबर यहाँ पर सैंतालीस y बराबर क्या आया है, एक सौ इकतालीस आया है। अगर हम y की वैल्यू फाइंड करें यहाँ पर तो एक सौ इकतालीस बटे सैंतालीस हो जाएगा। अब आप सैंतालीस से एक सौ इकतालीस को भाग देंगे तो क्या आएगा प्यारे साथी, तीन बार में कटेगा यानी कि हम कह सकते हैं कि y बराबर हमारा तीन आ गया है। अब हमें y की वैल्यू तो पता चल गई है, अब y की वैल्यू पता चल गई है तो हम x की वैल्यू पता करेंगे यानी कि y का मान हम समीकरण नंबर तीन में रख देंगे और हमें x की वैल्यू पता चल जाएगी। तो अब हम लिखेंगे कि y का मान समीकरण नंबर तीन में रखने पर, तो एक लाइन खींच लेते हैं प्यारे साथी फटाक से और लिखेंगे अब हम, रुकिए दो मिनट, हाँ अब हम लिखेंगे कि y का मान, y का मान समीकरण तीन में, समीकरण तीन में रखने पर, y का मान समीकरण तीन में रखने पर प्यारे साथी, y का मान हम समीकरण नंबर तीन में रख देंगे यहाँ पर। तो ध्यान से समझिएगा, समीकरण नंबर तीन आप जब y का मान रखेंगे तो पहले आप देखिए समीकरण नंबर तीन क्या था। तो यहाँ पर समीकरण नंबर तीन था माइनस बारह प्लस दस वाई और बटे में नौ। अब हम क्या करेंगे, y की जगह y की वैल्यू रख देंगे। Y की वैल्यू हमें पता हुई है तीन, तो y की जगह y की वैल्यू हम रखेंगे, यानी कि x बराबर हो जाएगा माइनस का बारह प्लस का दस गुणे y की जगह y की वैल्यू तीन बटे में नौ। प्यारे साथी आप इसे सॉल्व करेंगे तो x बराबर हो जाएगा माइनस का बारह प्लस का दस तैंतीस बटे में नौ हो जाएगा। X बराबर तीस में से बारह गई तो अट्ठारह बचेंगी प्यारे साथी, और बटे में नौ, नौ एक नौ नौ, नौ दो नौ अट्ठारह, यानी x की वैल्यू क्या आ गई है, दो आ गई है प्यारे साथी, और y की वैल्यू हमें तीन प्राप्त ही हो गई थी। X की वैल्यू हमें दो प्राप्त हुई और y की वैल्यू हमें तीन प्राप्त ही हो गई थी, और यही हमारा प्यारा सा आंसर हो गया। प्यारे साथी आई होप आप बेहतरीन तरीके से समझ गए होंगे। इस वाली वीडियो में मैंने आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट एकदम कंप्लीट करा दिया है exercise 3.1 का। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मिलिंद सर ज़रूर लिखना ना भूलें और बताएं कैसी लगी आपको ये क्लास, और ऐसे रेगुलर क्लास चलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।